बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम और आज के दौर के लोगों के शक और एतराज़। अगर इंसान की तखलीक का मकसद सिर्फ इबादत ही है तो क्या इबादत के लिए फ़रिश्ते काफ़ी नहीं थे? बाज़ लोगों को, खासकर नई नस्ल के लोगों को, ये शुबहा होता है कि अगर इंसान की तखलीक का मकसद सिर्फ इबादत था तो इस काम के लिए इंसान को पैदा करने की क्या ज़रूरत थी? ये काम तो फरिश्ते पहले से बहुत अच्छी तरह अंजाम दे रहे थे और वो अल्लाह की इबादत, तस्बीह और तकदीस में लगे हुए थे। यही वजह है कि जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तखलीक फरमाने का इरादा किया और फरिश्तों को बताया कि मैं इस तरह का एक इंसान पैदा करने वाला हूँ, तो फरिश्तों ने कहा कि आप एक ऐसे इंसान को पैदा कर रहे हैं जो ज़मीन में फसाद मचाएगा और खूनरेजी करेगा। इबादत, तस्बीह व तकदीस तो हम अंजाम दे रहे हैं। इसी तरह आज भी एतराज़ करने वाले ये एतराज़ कर रहे हैं कि अगर इंसान की तखलीक का मकसद सिर्फ इबादत होता तो इसके लिए इंसान को पैदा करने की ज़रूरत नहीं थी। ये काम तो फरिश्ते पहले ही अंजाम दे रहे थे। बेशक अल्लाह ताला के फरिश्ते अल्लाह ताला की इबादत कर रहे थे, लेकिन उनकी इबादत बिल्कुल मुख्तलिफ नौइयत की थी और इंसान के सुपुर्द जो इबादत की गई वो बिल्कुल मुख्तलिफ नौइयत की थी। इसलिए कि फरिश्ते जो इबादत कर रहे थे उनके मिजाज में इसके खिलाफ करने का इम्कान ही नहीं था। वो अगर चाहे कि इबादत न करें तो उनके अंदर इबादत छोड़ने की सलाहियत नहीं। अल्लाह ताला ने उनके अंदर से गुनाह करने का इम्कान ही ख़त्म फरमा दिया और ना उन्हें भूख लगती है, ना उनको प्यास लगती है और ना उनके अंदर शहवानी तकाजा पैदा होता है। हत्ता कि उनके दिल में गुनाह का वसवसा भी नहीं गुजरता। गुनाह की ख्वाहिश और गुनाह पर इकदाम तो दूर की बात है। इसलिए अल्लाह ताला ने उनकी इबादत पर कोई अजरो सवाब भी नहीं रखा, क्योंकि अगर फरिश्ते गुनाह नहीं कर रहे हैं तो इसमें उनका कोई कमाल नहीं, और जब कोई कमाल नहीं तो फिर जन्नत वाला अजरो सवाब भी मुरतब नहीं होगा। मसलन एक शख्स बीनाई से महरूम है, जिसकी वजह से सारी उम्र उसने ना कभी फिल्म देखी, ना कभी टीवी देखा और ना कभी गैर महरम पर निगाह डाली। बताइए कि इन गुनाहों के ना करने में उसका क्या कमाल जाहिर हुआ? इसलिए कि उसके अंदर गुनाहों के करने की सलाहियत ही नहीं। लेकिन एक दूसरा शख्स जिसकी बीनाई बिल्कुल ठीक है, जो चीज़ चाहे देख सकता है, लेकिन देखने की सलाहियत मौजूद होने के बावजूद जब किसी गैर महरम की तरफ देखने का तकाजा दिल में पैदा होता है तो वो फ़ौरन सिर्फ अल्लाह ताला के खौफ से निगाह नीचे कर लेता है। अब बाज़ाहिर दोनों गुनाहों से बच रहे हैं, लेकिन दोनों में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। पहला शख्स भी गुनाह से बच रहा है और दूसरा शख्स भी गुनाह से बच रहा है, लेकिन पहले शख्स का गुनाह से बचना कोई कमाल नहीं और दूसरे शख्स का गुनाह से बचना कमाल है। लिहाजा अगर मलाइका सुबह से शाम तक खाना ना खाएं तो ये कोई कमाल नहीं, क्योंकि उनको भूख ही नहीं लगती और उन्हें खाने की हाजत ही नहीं। लिहाजा उनके ना खाने पर कोई अजरो सवाब भी नहीं। लेकिन इंसान इन तमाम हाजतों को लेकर पैदा हुआ है।
लिहाजा कोई इंसान कितने ही बड़े से बड़े मुकाम पर पहुंच जाए, हत्ता कि सबसे आला मुकाम यानी नबूवत पर पहुंच जाए, तब भी वो खाने पीने की हाजत रखता है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं एक ऐसी मखलूक पैदा कर रहा हूँ जिसको भूख भी लगेगी, प्यास भी लगेगी और उसके अंदर शहवानी तकाजे भी पैदा होंगे और गुनाह करने का माद्दा भी उनके अंदर होगा। लेकिन जब गुनाह का माद्दा पैदा होगा उस वक्त वो मुझे याद कर लेगा और मुझे याद करके अपने नफ्स को गुनाह से बचा लेगा। उसकी ये इबादत और गुनाह से बचना हमारे यहाँ कदरों कीमत रखता है और जिसका अजरो सवाब और बदला देने के लिए हमने ऐसी जन्नत तैयार कर रखी है जिसकी सिफत अर्धाहा अस्समावाती वल अर्द है। इंसान को इस इबादत के लिए इसलिए पैदा फरमाया ताकि ये देखें कि ये इंसान जिसके अंदर हमने मुख्तलिफ़ किस्म के शौक़ और ख्वाहिशात रखी हैं, हमने उसके अंदर गुनाहों के जज्बात और उनका शौक़ रखा है। इन तमाम चीज़ों के बावजूद ये इंसान हमारी तरफ आता है और हमें याद करता है, या ये गुनाहों के चकाचौंध की तरफ जाता है और उन जज्बात को अपने ऊपर गालिब कर लेता है। इस मकसद के लिए इंसान को पैदा किया गया।